अब अजीब तो लग रहा था और भारी भी लग रहा था। I felt heavy, strangely heavy, and I sat up, a movement that cleared my nasal passage almost instantly. और उसके बाद मैं बैठ गया। अभी तक लेटा हुआ था, अब मैं बैठ गया। एक इस मूवमेंट में, इस बैठक में, I cleared my nasal passages. Nasal मतलब नाक से जुड़ा हुआ पैसेज, इन दोनों को क्या कहते हैं? नॉस्ट्रेल। मैंने आपको बताया था पहले, nostril. So I cleared my nasal passage. बैठने से मेरा रास्ता खुल गया नाक का, इंस्टेंटली मतलब तुरंतली। आपने पढ़ा होगा इंस्टेंट टी। इंस्टेंट टी मतलब ऐसी चाय जो तुरंत तुरंत बन जाती है। बनी बनाई चाय को पानी में डालिए और वो तैयार, तो इंस्टेंट। सो इंस्टेंटली मतलब तुरंत मेरी नाक साफ हो गई, ऑलमोस्ट लगभग। And relieve the feeling in my chest. Curious I thought. Relieve करना मतलब हल्का कर देना, और रिलीव करना मतलब किसी को मुक्त कर देना। You have been relieved of the job, तुमको नौकरी से मुक्त कर दिया गया है। I felt relieved when I learn my result is good. मुझे राहत मिली जब मुझे पता लगा कि मेरा परिणाम प्रथम श्रेणी में है, मेरा रिजल्ट प्रथम श्रेणी है। तो रिलीव मतलब राहत महसूस करना, यहाँ पर आपका अर्थ है राहत महसूस करना, और वैसे तो मुक्त होना। तो I felt relieved. क्या feeling? In my feeling in my chest, छाती में जो मेरे अजीब सी एक अनुभूति हो रही थी, वो थोड़ी सी उससे मुझे राहत मिली। और वो अनुभूति क्या रही होगी आप इस पैसेज से समझ सकते हैं। थोड़ी उनको घबराहट होने लगी कि कहीं कोई हार्ट की दिक्कत तो नहीं हो रही है, ऐसा कुछ उनको महसूस होने लगा। Curious I thought, I thought मैंने सोचा बड़ा अजीब है ये। क्यूरियस मतलब अजीब, थोड़ा उत्सुकता हो जाना, थोड़ा अजीब हो जाना। तो ये जो घटनाक्रम हुआ मेरी तबीयत को लेके, लेटा था तो सांस की तकलीफ, फिर उसके बाद फिर एक नाक बंद हुई, एक खुली, फिर बैठा तो ठीक लगा और हल्का, ये बड़ा अजीब सा लगा मुझे। I felt rather curious. I lay back down and tried again. अब मैं लेट गया और फिर सांस लेने की कोशिश की। नाक तो खुल गई थी मेरी, नेजल पैसेज, पैसेज मतलब रास्ता। A passage to India is the famous book on India, a passage to India. Passage to my house is through that river. नदी से उस पार मेरे घर जाने का रास्ता है, तो पैसेज माने रास्ता।
तो यहाँ पर है I lay back down and tried again, मैं फिर लेट गया और फिर कोशिश किया, सेम रिजल्ट, वही परिणाम। I was on the point of disappearing into the land of nod. Nod मतलब नींद, डिसअपियर मतलब गायब हो जाना। I will have a nod. I had a nod, नींद, छोटी नींद। और नैप मतलब बहुत छोटी नींद, nap, N A P, nap. I had a nap. खाना खाने के बाद लोग ऑफिस में पाँच दस मिनट के लिए कुर्सी में शांत होकर लेट, अ, बैठ जाते हैं, आंखें बंद कर लेते हैं। वो छोटी सी जो नींद होती है वो नैप कहलाती है, N A P, nap. And here I had a nod और I disappeared into that world. मैं वहाँ पे अब चला गया। जब लेटा, परिणाम तो वही था। When something told me not to. Nod यहाँ पर है, किसी ने हिलाया, नॉड करना। तो यहाँ पर मुझे किसी ने मानो, अ, छुआ और ऐसा इशारा किया, आ, सोना मत। तो when something told me not to, not to what, not to sleep. मैं जाने ही वाला था नींद में कि किसी का नॉड हुआ और, और ऐसा लगा कोई कह रहा है सोना मत। It must have been those emergency electrical impulses again. Emergency electrical impulse क्या होता है? इंपल्स मतलब एक होता है, अ, त्वरित प्रतिक्रिया। इंपल्स में मैंने उसे थप्पड़ मार दिया। एक बहुत त्वरित प्रक्रिया, बिना सोच के जब कुछ करते हैं इंस्टेंटली, बिना सोच के, तो इंपल्स कहलाता है। In an impulse he picked up the money. एक क्षण में उसने जमीन में जो पैसा रखा था उठा लिया। तो इंपल्स, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक इंपल्स, और वो भी कैसा इमरजेंसी इलेक्ट्रिकल इंपल्स, मतलब, अ, आपातकालीन जो, अ, शरीर में जो विद्युत तरंगें रहती हैं, आप जानते होंगे, आपने पढ़ा होगा बायोलॉजी में, शरीर में विद्युत तरंगों का सतत रूप से संचार होता रहता है। तो ऐसा लगा कि इलेक्ट्रिक इंपल्स जो है, शरीर के अंदर की विद्युत तरंग मेरे को इशारा कर रही, सोना मत। But this was not the same as on previous occasion. लेकिन ये वैसा इंपल्स नहीं था जैसा कि पहले होता था। Not the same, same मतलब वैसा ही जैसा पहले होता था। This time I wasn't gasping for breath. इस बार मैं सांस लेने के लिए, जो कहते हैं ताकत लगाना, गैस्पिंग मतलब हाफना, मैं हाफ नहीं रहा था। टू गैस्प मैंने हाफना, गैस्पिंग फॉर ब्रेथ, ब्रेथ यानी सांस, टू ब्रीद यानी सांस लेना, दोनों की स्पेलिंग में अंतर मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे this time I was not gasping for breath, मुझे मैं हाफ नहीं रहा था इस बार। I was simply not allowed to go to sleep, बस केवल मुझे नींद नहीं आ रही थी। यानी पहले से सुधार ये हुआ था कि अब जो मेरे को अंदर तकलीफ हो रही थी वो नहीं थी, वो तकलीफ से मुझे ज़्यादा डर लग रहा था और सांस लेने में अब सामान्य महसूस हो रहा था, लेकिन नींद नहीं आ रही थी। Sitting up once more immediately made me feel better. ये सब लेटने में हुआ था जो अब तक अभी तो मैंने बताया, अब फिर से मैं बैठ गया। And sitting up once more, एक बार और, वंस मोर माने एक बार और, immediately made me feel better, और उससे मुझे बेहतर लगा। अब मैं बैठ गया जब तो मुझे बेहतर लगा। ये सब कब हो रहा है? जब वो अकेले हैं बेचारे, सब लोग चले गए, he was alone, और आ, थोड़ी घबराहट भी थी, अकेलापन भी था, नई जगह भी थी, शहर भी अच्छा नहीं था, और उस घबराहट में सब हो रहा था। लेकिन अब वो जब पुनः बैठे, he felt better. I could breathe freely and my chest felt fine. अब मैं पूरी सरलता से अब सांस ले रहा था और चेस्ट जो थी, मेरी छाती, वो बिल्कुल फाइन थी, अच्छी थी, ठीक थी। किसी भी तरह की तकलीफ या दिक्कत की अनुभूति अब मुझे नहीं हो रही थी। But as soon as I lay down my sinuses filled and my chest was odd. अब मैं फिर लेटा, क्योंकि नींद तो आ नहीं रही थी, तो लेटना बैठना लेटना बैठना कर रहे थे, प्लस घबराहट थी। तो as I lay down my sinus, sinus आप समझते हैं ना, सांस की एक तकलीफ होती है, sinus, my sinuses filled and my chest was odd. अब यहाँ पे पूरी सांस फिर फूलने लगी और छाती भी फूलने लगी, छाती में अब तकलीफ फिर होने लगी लेटने पर। इसके पहले लेटने में ठीक लगा था, इसलिए मैं वापस बैठा, बैठने में भी ठीक लगा, तो मैं अब लेटने चला गया क्योंकि अब सोना था मुझे। पर इस बार जब मैं लेटने गया तो मेरी मुझे सांस लेने में बहुत तकलीफ होने लगी, sinus. I tried propping myself upright against the wall. To prop up मतलब किसी से टिका कर खड़े करना, किसी से टिका कर रखना। The chair is broken, prop it up against the wall. कुर्सी टूटी है, उसको दीवार के साथ चिपका दो।
Prop up this black board along the wall. इस ब्लैक बोर्ड को दीवार के साथ चिपका दो, लगा दो, टिका दो। Prop up. And so and so has been propped up by the manager. वो लड़का जो है उसे फुटबॉल टीम में ऊपर लाया गया है मैनेजर के द्वारा, भले ही उतना अच्छा ना हो, उसे आर्टिफिशियल तरीके से पुश कर करके उसे टीम में स्थान दिया गया है। होगा किसी का रिश्तेदार या कुछ या किसी के पहचान का, ऐसे में भी कहते हैं prop up, he has been propped up, ये उनका चहेता है, उसे ऊपर उठाया गया है। पर यहाँ पर जो आपका मीनिंग है, I was propped, I propped myself up against the wall, मैंने अपने को दीवार के साथ टिका लिया। अपराइट मतलब सीधा, स्टैंड अपराइट मीन्स सीधा। I stood upright and then what happened, but now I couldn't manage to relax enough to drop off. I could not manage to relax enough to drop off. अब मैं ज़्यादा रिलैक्स महसूस नहीं कर पा रहा था। कुंड की स्पेलिंग देखिए, C O U L D, C O U L D N apostrophe T. N O T को शॉर्ट में लिख देते हैं एन एपोस्ट्रॉफी टी और इसको जोड़ देते हैं कुड के साथ, तो उच्चारण होता है कुंट। I couldn't, I just couldn't do that. I couldn't manage to relax enough to drop off. मुझे इतना आराम नहीं मिला कि मैं नींद में आ जाऊं, कि मैं सो जाऊं। ड्रॉप ऑफ सो जाना, रिलैक्स मतलब आराम और टू रिलैक्स मतलब आराम करना। तो मुझे उतना आराम नहीं मिला कि मैं सो जाऊं। I couldn't put my fingers on the reason. I could not put my fingers on the reason. Reason माने कारण, मैं कारण नहीं पता लगा पाया। ये जो मेरे को बेचैनी हो रही थी, सांस फूलने की तकलीफ जो हो रही थी, छाती में कभी कुछ हो रहा था, उतार चढ़ाव जो मेरी तबीयत में हो रहा था, इसका मैं कारण पता नहीं लगा पाया, किस कारण पे उंगली रखूं। उसको कहने का तरीका देखिए, I could not put my finger on the reason but I was afraid to go to sleep. To be afraid to मतलब डर लगना, टू बी अफ्रेड टू मतलब डर लगना, टू बी अफ्रेड ऑफ मतलब का डर लगना। I am afraid of you, मुझे तुमसे डर लगता है। टू बी अफ्रेड मतलब डर लगना। तो यहाँ पे I was afraid to go to sleep, यहाँ पे उसको सोने से डर लग रहा था। क्यों? आगे बोलता है लेखक कि मुझे सोने से डर क्यों लग रहा था।
A little voice inside me was saying that if I did, I might never wake up again. A little voice, एक हल्की हल्की आवाज़ मुझे कान में आ रही थी जो मुझे कह रही थी कि यदि तुम सो गए तो फिर उठ नहीं पाओगे, कभी नहीं उठ पाओगे, अर्थात कहीं मैं मर ना जाऊं, ये शंका थी। So see the way writer is saying, a little voice inside me. आपको कभी-कभी एक अंदर अंतरात्मा की आवाज़ आती है ना, ऐसा लगता है कि नहीं अपने को ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, कुछ कारण नहीं मालूम होता, लेकिन आप अपने अंतरात्मा की आवाज़ के आधार पे कुछ करते हो। तो यहाँ पे इनको लग रहा था कि अंदर कोई बोल रहा है मुझे कि सोना मत, नहीं तो पता लगा कभी उठ नहीं पाओगे, अर्थात कहीं मृत्यु ना हो जाए। If I did, I will never wake up again. So I stayed awake all night. और इस प्रकार इस भय के कारण मैं रात भर जगा रहा। स्टे माने ठहरना, स्टे अवेक मतलब जागे रहना, टू बी अवेक मतलब जागना, और टू स्टे अवेक मतलब जागे रहना। To stay standing, to stand मतलब खड़े होना, टू स्टे स्टैंडिंग मतलब खड़े रहना, कीप स्टैंडिंग खड़े रहो, स्टे स्टैंडिंग मतलब खड़े रहो। तो यहाँ पे कह रहा I kept awake, I stayed awake the whole night, घबराहट में, ये डर में कि मुझे कुछ हो ना जाए। Seton took me to the Darchen Medical College. अब सुबह हुई, जैसे भी भोर हुई, सेटन आया, वो मुझे मेडिकल कॉलेज ले गया। डार्चेन का एक मेडिकल कॉलेज तो था कम से कम। The following morning, following मतलब अगले दिन, I am coming to you the following day. तुम यहाँ 11 को पहुँच रहे हो, मैं 12 को पहुँच रहा हूँ। तो 12 को पहुँच रहा हूँ मतलब you are reaching here on 11 and I am coming to you on the following day. मैं तुम्हारे पहुँचने के अगले दिन आ रहा हूँ। So following day, so he took me to the medical college. The medical college at Darchen was new and looked like a monastery from the outside, with a heavy solid door that led into a large courtyard. Courtyard यानी बरामदा, बहुत बड़े बरामदे में मेरे को सॉलिड डोर, दरवाज़ा था बड़ा विशाल का, बड़ा मजबूत, और मोनास्ट्री जैसा अस्पताल का लुक था। मोनास्ट्री क्या होता है? मोनास्ट्री होता है बुद्धिस्ट लोगों का एक तरह का आश्रम, जिसे बुद्धिस्ट लोग विहार कहते थे, विहार।
V I H A R, vihar. तो विहार को अंग्रेजी में मोनेस्ट्री कहते हैं। वहाँ पे बुद्धिस्ट भिक्षु रहते भी हैं और वो उनका पूजा का स्थल भी रहता है। तो जो, जो उसका लुक था हॉस्पिटल का, वो कुछ तरह, अ, बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री का लुक था। और कारण स्पष्ट है कि तिब्बत में अधिकतर लोग बुद्धिस्ट अनुयायी हैं, बुद्ध धर्म के अनुयायी हैं। तो बुद्ध धर्म की छाप उनके हर चीज़ में दिखती है, यहाँ तक कि वास्तुकला में भी, बिल्डिंग की, अ, कला में भी, अ, आदि आदि में। तो लेखक कह रहे हैं कि इस भवन में, अ, बाहर से देखने तो बड़ा सॉलिड दरवाज़ा था, जैसे ही घुसे तो एक, अ, बरामदा आता है, लेकिन बाहर से बिल्डिंग जो है मोनेस्ट्री जैसी दिख रही थी डार्चिन की। That led into a large courtyard. To lead into, lead मतलब ले जाना, एक तो आगे आगे चलना और lead into, it led me into principal's office. मैं तो सीधा जा रहा था, अचानक रास्ते में प्रिंसिपल का ऑफिस पड़ गया। मतलब that road, that corridor, that porch led me to principal's office. तो यहाँ पे led me into a courtyard. We found the consulting room which was dark. हम वो कंसल्टेंट के रूम में गए, वहाँ एक कंसल्टेंट था, परामर्शदाता था, एक डॉक्टर। ऐसा कमरा जो अंधकार था, ठंडा था, and occupied by Tibetan doctor, और एक टिबेटन डॉक्टर वहाँ था। सो कंसल्टिंग रूम अंधेरा था और साथ ही साथ ठंडा भी था। वहाँ एक डॉक्टर मिला। वो डॉक्टर जो था, he wore none of the paraphernalia that I had been expecting. Paraphernalia मतलब क्या होता है? संबंधित सामान। किसी भी चीज का संबंधित सामान उसे पैराफर्नेलिया कहते हैं। तो यहाँ पर डॉक्टर से संबंधित सामान क्या होगा? वाइट कोट, स्टेथोस्कोप, दवाइयाँ, पेन, आ, उसके बाद बीपी, ब्लड प्रेशर लेने की मशीन, आ, वेट लेने की मशीन, टेबल, कुर्सी, ये उसका, उससे संबंधित सामान है। कार से संबंधित सामान पैराफर्नेलिया क्या होगा? पंचर बनाने का सामान, जैक, एयर जैक, आ, कार को पोंछने का जो सामान रहता है वो, और आदि आदि कार से जुड़ा हुआ था। तो कार के पैराफर्नेलिया को ले आना मतलब कार से जुड़े हुए सामान को ले आओ। तो यहाँ पर डॉक्टर से संबंधित पैराफर्नेलिया यहाँ नदारत था। I could not find anything which made me feel that he is a doctor. ना वहाँ वाइट कोट था, ना कुछ ऐसी चीज़ थी। I had been expecting, मैं जो उम्मीद कर रहा था कि ये सब दिखेगा उस कमरे में, कुछ नहीं दिखाई दिया। No white coat.
He look like any other Tibetan with a thick pullover and a woolly hat. उल्टा ये किसी तिब्बतन की तरह ही दिख रहा था, कोई सामान्य तिब्बतन की तरह, कुछ अंतर नहीं लग रहा था। वो जो पहना भी हुआ था वो था एक थिक पुल ओवर, एक मोटा सा पुल ओवर पहना था, जैकेट और वूलन हैट पहना हुआ था, जो वहाँ पर सामान्यतः सब लोग पहनते हैं ठंड के कारण। मतलब डॉक्टर जैसा वो बिल्कुल नहीं लग रहा था। अब क्या होता है, when I explained my sleepless symptoms, symptoms मतलब चिन्ह। आप बोलते हैं ना कि आ, मुझे चक्कर आने का सिम्टम आ रहा है, मतलब चक्कर आने की अनुभूति होना, गिडीनेस की अनुभूति होना, सिम्टम्स पहचान, चिन्ह। कोरोना के सिम्टम क्या क्या हैं? कोरोना का सिम्टम क्या क्या है, अर्थात कोरोना होने की संभावना किस आधार पे कह सकते हैं? यदि सर्दी खांसी कई दिन तक है, यदि फीवर कई दिन तक है, यदि आपको गिडीनेस लगातार आ रहा है, तो संभावना है कि कोरोना हो, है ना। तो ये कह, इसे कहते हैं सिम्टम्स। तो यहाँ पर आ, मैंने डॉक्टर को स्लीपलेस नाइट के सिम्टम बताए, मुझे नींद नहीं आ रही है ऐसा मैंने बताया, और नींद नहीं आ रही है उसके बारे में बातचीत की। And my sudden aversion to lying down, to be to aversion to, to have aversion to मतलब नफरत होना, चिढ़ होना। यहाँ पर उसने ना सोने, सोने से चिढ़ की बात भी बताई। किसने? ये जो यात्री थे, जो राइटर हैं, नैरेटर हैं, इन्होंने डॉक्टर को ये भी बताया कि मुझे नींद नहीं आई, और साथ ही अब नींद आने से उनकी चिढ़ थी उसको भी बताया। चिढ़ क्यों थी? क्योंकि उनको डर था कि कुछ हो ना जाए, कहीं वो आ, मौत की नींद ना सो जाए। तो एक तरीके से जो डर था उसको भी उन्होंने बताया। Aversion to, I have aversion to very spicy food, मसालेदार भोजन से मुझे सख्त नफरत है। I have aversion to spicy food. I have aversion to non vegetarian food, मुझे नॉन वेजिटेरियन भोजन से नफरत है। अपनी अपनी आदत। So I had aversion to lying down, लेटने से मुझे थोड़ी सी जो नफरत हो गई थी उसे मैंने बताया।
He shot me a few question. To shoot मतलब क्या होता है? एक तो होता है शूट, गोली चलाना, शूट एन एरो, बाण चलाना, and he shot a question, एकदम बंदूक की गोली के जैसा सवाल पूछना। ही शॉट ए क्वेश्चन मतलब गोली चलाना नहीं, गोली जैसे सवाल पूछना, खट। तो यहाँ पर ही shot me a few question, उसने गोलियों, अम, सवालों की बौछारें दाग दी, एक के बाद एक सवाल पूछने लगा। शूट शॉट शॉट, शूट के जो तीन प्रकार हैं, present tense, past tense, past participle, तो उसमें प्रेजेंट में शूट, फिर शॉट, फिर शॉट। तो he shot me few questions while feeling the veins in my wrist. Wrist मतलब कलाई, W R I S T, wrist माने कलाई, रिस्ट वॉच घड़ी, हाथ में पहनने वाली घड़ी, कलाई घड़ी को बोलते हैं रिस्ट वॉच। तो रिस्ट को की वीन्स को वो छूने लगा, नब्ज बोलते हैं ना उसको, vein, V I N, vein, नस, वो नस जो नब्ज कहलाती है, जिसे छू कर धड़कन पता लगती है। तो मुझे एक और डॉक्टर का ध्यान मेरी नब्ज को छूने पे था, दूसरी ओर वो लगातार सवाल पूछ रहा था। और फिर उसके बाद क्या कहता है, इट्स कोल्ड, ठंडा है। सेटन के माध्यम से उसने कहा, क्योंकि उसको अंग्रेजी नहीं आती थी, तो सेटन को उसने कहा कि बता दो कि ठंडा है, ये एरिया बहुत ठंडा है, एक कोल्ड और साथ में सर्दी भी हो गई है, and the effect of altitude, altitude मतलब ऊंचाई। कहाँ से ऊंचाई, कौन सी ऊंचाई? समुद्र की सतह से ऊंचाई है। आप समुद्र की सतह से जितना ऊपर जाएंगे उतना ही ठंडक बढ़ेगी और उतनी ही ऑक्सीजन की मात्रा भी कम हो जाएगी, जिससे आपको सांस लेने में तकलीफ होती है। इसलिए पहले आपको अपने को उस माहौल में ढालना होता है और तब जाके आप सफलतापूर्वक ऊपर जा। माउंट एवरेस्ट में जो जाते हैं वो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं, क्योंकि उतनी ऊंचाई पर ऑक्सीजन नहीं के बराबर है। हवा है पर ऐसी हवा जिसमें ऑक्सीजन ना हो, तो अपने साथ वो ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं और उसको मास्क को पहने रहते हैं। तो यहाँ पर he said cold है, ये जगह ठंडी है और तुमको भी सर्दी है, कोल्ड हो गया है, और साथ ही साथ एल्टीट्यूड का प्रॉब्लम है। समुद्र से जो ऊंचाई है चार पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई पे आ गए हो, चार पाँच हज़ार, तो इस ऊंचाई पर तो ये दिक्कत होगी, चिंता मत करो। I will give you something for it, मैं तुमको कुछ दूंगा दवाई, इसको ले लेना, बस, मतलब ज़्यादा चिंता की बात नहीं। I asked him if he thought I should recover enough to be able to do the kora. मैंने, मुझे अब रहा नहीं गया, डॉक्टर ने तो कहा तुमको कुछ नहीं है, पर फिर भी मुझे रहा नहीं गया। And I asked him if he thought, मैंने उससे पूछा कि क्या आपको लगता है कि मैं इतना पर्याप्त ठीक हो जाऊँगा कि मैं कोरा कर सकूँ? क्योंकि मैं तो जा रहा था कोरा के लिए, परिक्रमा के लिए, कैलाश पर्वत की परिक्रमा के लिए मैं रवाना हुआ था और यहाँ रास्ते में सब क्या क्या समस्याएँ आ गई, तबीयत भी ख़राब हो गई। तो मेरे को चिंता हो गई, इसलिए मैंने डॉक्टर से पूछ ही दिया अंत में कि क्या मैं परिक्रमा करने लायक हो जाऊँगा? Will I be recover enough to be enough मैंने पर्याप्त, रिकवर मतलब पुनः स्थापित होना, क्या मेरा स्वास्थ्य पुनः सामान्य हो जाएगा इतना कि मैं कोरा कर पाऊँ? ओह yes, he said, you will be fine, don't worry. अरे बिल्कुल हो जाओगे ठीक दोस्त, बिल्कुल ठीक हो जाओगे, चिंता मत करो, उन्होंने कहा। और इस प्रकार मुझे थोड़ी और राहत दी, दवाई भी मिल गई, राहत मिली, डॉक्टर ने कंसल्ट, डॉक्टर से कंसल्ट भी किया, राहत मिली। और अब डॉक्टर कह रहे हैं नहीं बिल्कुल स्वस्थ हो जाओगे, कोई चिंता की बात नहीं, नथिंग सीरियस। बहुत मुझे राहत मिली। अब वहाँ से मैं निकला। I walked out of the medical college clutching a brown envelope. Clutch करना मतलब पकड़े रखना, इसीलिए बोल कार में होता है क्लच, टू व्हीलर में होता है क्लच और गियर, ब्रेक, क्लच और गियर, यही तो ड्राइविंग का खेल है। और फोर व्हीलर में स्टीयरिंग। क्लच क्या होता है? तो क्लच मतलब पकड़ना। Then he clutched my hands very hard, उसने मेरा हाथ जोर से पकड़ लिया। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं नैरेटर कि मैं हॉस्पिटल से निकला और जो ब्राउन एनवेलप था, लिफाफा, उसको मैंने पकड़ लिया मजबूती से। क्या था ब्राउन एनवेलप? डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ दी थी। I walked out of the medical college clutching a brown envelope stuffed with 15 screws of paper. Stuff मतलब भरा होना। Your bag is stuffed with all dirty paper, waste paper. तुम्हारे बैग में बहुत सारा कचरे का कागज पड़ा हुआ है। My tiffin is stuffed with lot of food. मेरे टिफिन में बहुत सारा खाना भरा हुआ है। We can share. Stuff होना मतलब भरे होना। तो it was stuffed. Stuffed with what? That envelope was stuffed with 15 papers, screws of paper. का छोटे छोटे कागज के टुकड़े को रैप करके उसमें डाल दिया गया था। आप देखते हैं ना डॉक्टर कई बार पुराने समय में खासकर, अब आज तो टैबलेट अलग अलग आती हैं, कागज़ में लपेट कर देते थे उसको, एक एक गोली को एक एक कागज़ में लपेटते थे। I had a 5 day course of Tibetan medicine. और इस प्रकार अब मेरे लिए 5 दिन की तिब्बतन दवाइयों का दौर चला। कोर्स मतलब कार्यक्रम। I had a course of 5 day medicine. 5 दिन की दवाइयाँ मुझे मिल गई थी, which I started right away. और मैंने उस दवाई को तुरंत लेना शुरू कर दिया, right away. You go right away from here, तुम अब भी चले जाओ।
You take a decision right away, तुम अब भी निर्णय लो, डोंट डिले। तो यहाँ पे राइट अवे मैंने तुरंत दवाइयाँ लेनी शुरू कर दी। पंद्रह टैबलेट थी, उसमें पंद्रह पेपर थे, पाँच दिन का था, मतलब एक दिन में तीन बार लेना था। I open an after breakfast package, मैंने नाश्ते के बाद का पैकेज खोला। And found it contained a brown powder, और पाया, find found found, find found found, find मैंने पता लगाना, फाइंड मैंने मालूम होना, दिखाई देना। So I found, past tense, find found, तो मैंने पाया कि इसमें ब्राउन पाउडर था। टू कंटेन मतलब होना, समाहित होना, तो उसमें क्या था? Brown powder. That contents, I had to take that with hot water, और वो ब्राउन पाउडर को मुझे गर्म पानी के साथ लेना था। It tasted just like cinnamon. What is cinnamon? Cinnamon is इलायची। क्लव माने लौंग, C L O V E, clove माने लौंग, सिनामन यानी इलायची। और एक और आइटम होता है सौंफ। तीन आइटम हम लोग नॉर्मली किसी गेस्ट को जाते हुए देते हैं। अब सौंफ को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं ये आप पता लगाएं। This is a small task for you. Look up to the dictionary, search for yourself what is the meaning of the word, English word, what is the English word for saunf. Clove is long and cinnamon is elaichi, right? So it tasted like cinnamon. जो पाउडर था वो इलायची जैसा स्वाद दे रहा था। The content of the, uh, lunch time and bed time packages were less, uh, obviously identifiable. Identify करना ने पता लगाना। अब जो दोपहर का, ये तो सुबह की बात हुई, दोपहर और रात में जो दवाई थी उस वो समझ में नहीं आ रहा था वो क्या था। सुबह वाला तो इलायची का स्वाद आया, but second one and the third one, that is the lunch time, post lunch. Post lunch मतलब लंच के बाद, पोस्ट लंच मतलब लंच के बाद। तो यहाँ पर लंच के बाद जो दवाई लेनी थी और रात की, वो समझ में नहीं आई वो क्या है। खैर कोई बात नहीं, he is just telling obviously not identifiable. Both contained small spherical brown pellets. दोपहर और रात उसमें दोनों में स्मॉल स्फेरिकल गोलाकार, स्फेरिकल मतलब गोलाकार, छोटे छोटे गोलाकार पेलेट थे, मतलब गोलियां थी।
दवाई की गोलियाँ छोटी छोटी गोलाकार। मॉर्निंग वाला तो पाउडर था, सिनेमन का स्वाद था, पर दोपहर और रात वाला पहचान में नहीं आ रहा था और वो टैबलेट जैसा था। They looked suspiciously like sheep dung, very funny. वो तो मुझे सस्पिशियस मतलब शंका होना, मुझे तो ऐसी शंका होने लगी कि वो भेड़ का गोबर है क्या। डंग मतलब गोबर, गाय के गोबर को क्या बोलते हैं? काउ डंग। भेड़ के गोबर को शीप डंग। तो वो गोबर, भेड़ के जो गोबर होता है छोटा छोटा जो बीट जैसा रहता है, बिल्कुल वैसे ही वो गोलियां थी। तो मुझे शंका होने लगी ये क्या दे दिया इन्होंने, इस स्फेरिकल शेप में छोटे छोटे, कलर भी वैसे ही। But of course I took them that night, लेकिन हाँ मुझे लेना तो पड़ा उसे रात में। After my first full day's course, दिन भर के बाद रात में मैंने उसे लिया। After my first full day's course that night, दिन भर तीन बार मैंने जब दवाई ले ली उस रात, उस दिन, पहले दिन सुबह ब्रेकफास्ट में, फिर दोपहर, फिर रात में, I slept very soundly, बहुत गहरी नींद आई मुझे। Like a log not a dead man, बहुत गहरी नींद आई। लाइक ए लॉग, लॉग मतलब लकड़ी का टुकड़ा, लकड़ी, लकड़ी जैसी नींद आई, लेकिन not a dead man, पर इसका मतलब ये नहीं मैं मरा हुआ था, मृत जैसा नहीं सोया मैं, दिमाग चल रहा था, लकड़ी जैसा, like a log I slept. ये मुहावरेदार अंग्रेजी में हमेशा बोलते हैं कि I slept like a log, मतलब मैं लकड़ी जैसा सोया, बहुत गहरी नींद में सोया। तो बहुत गहरी नींद में सोना, सोने के लिए क्या यूज करेंगे? Log. I slept like a log. तो यहाँ पे author is saying that after the whole day's medicine I slept very soundly, बहुत गहरी नींद आई। साउंड स्लीप बोलते हैं ना आप, साउंड मतलब आवाज, पर साउंड स्लीप मतलब गहरी नींद, साउंड स्लीप मतलब गहरी नींद। अब सेटन जो अभी तक मेरे साथ था, मेडिकल कॉलेज ले गया, डॉक्टर से कंसल्ट करवाया, दवाइयाँ दिलवाया, पूरा दिन मुझे देखा। So once he saw that I was going to live, Satan left me. एक बार जब उसने महसूस किया, दिन भर देख लिया और उसको लगा कि मैं जिंदा हूँ, सब कुछ ठीक रहेगा, मैं जिंदा रहूँगा। I was going to live, live मतलब रहना और लिव माने जिंदा रहना। I live in this room, मैं इस कमरे में रहता हूँ। और दूसरा लिव मतलब जिंदा रहना, उसी से बना लाइफ।
So I was going to live. Satan left me to return to Lhasa. Lhasa चला गया वो। सेटन जब ये सुनिश्चित हो गया कि मैं ठीक ठाक हूँ यहाँ पे और सब कुछ ठीक है, खैरियत है, तबीयत ठीक है, तो फिर से वो वापस ल्हासा चला गया। Lhasa is the capital of Tibet. As a Buddhist he told me he knew that it didn't really matter if I passed away. एक बुद्धिस्ट जैसा, बुद्धिस्ट भिक्षु जैसा, उसने मुझे कहा कि मुझे मालूम था कि ये कोई it really didn't matter, ये कोई मायने नहीं रखता कि टू पास अवे मतलब मर जाना, कि तुम मर जाओ या जी जाओ, ये कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि वो बुद्धिस्ट था और बुद्धिस्ट फिलॉसफी में these are all immaterial, ये सब अप्रासंगिक है, जीवन मरण। तो एक बुद्धिस्ट की तरह सेटन ने कहा ये कोई मायने नहीं रखता कि क्या होगा। टू पास अवे मतलब मर जाना, to die, he so and so has passed away, the former president of India has passed away, भूतपूर्व राष्ट्रपति स्वर्गस्थ हो गए हैं, उनकी मृत्यु हो गई है, तो passed away. But he thought it would be bad for business, लेकिन उसने वो चाह, वो उसको ये बिल्कुल लगा कि यदि कुछ हो जाएगा इसको तो मेरा अपना धंधा चौपट हो जाएगा, क्योंकि वही खबर जाएगी कि इसके साथ था और वो मर गया, और उसके बाद कोई सांस की तकलीफ के कारण मर गया तो दूसरे जो यात्री हैं वो भी वहाँ नहीं आएंगे। अब डार्चन कि अरे यहाँ पे तो ऑक्सीजन कम रहती है और लोग मर जाते हैं, तकलीफ होती है, तो टूरिस्ट लोग नहीं आएंगे, टूरिस्ट नहीं आएंगे तो मेरा धंधा मारा जाएगा। मेरा धंधा क्या था? गाइड का। तो गाइड की कमाई तो टूरिस्ट लोगों पर है, यात्रियों पर है, और यात्रियों को यदि ऐसी खबर लग जाएगी कि किसी की मौत हो गई है सांस की तकलीफ के कारण, ऑक्सीजन की कमी के कारण, तो लोग आना कम कर देंगे। तो वहाँ की चिंता इसको ज़्यादा थी, कोई मर जाएगा उसकी चिंता इसलिए नहीं थी कि मरने से आ, कुछ बहुत दुख होगा, इसलिए थी कि बिजनेस मारा जाएगा। वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, बहुत सीधा उसके दिमाग में जो बात थी उसने कह दी। Darchen didn't look so horrible after a good night sleep. रात भर सोने के बाद अगले दिन जब मैं सुबह उठा तो डार्चन शहर जो है वो उतना भयानक नहीं दिख रहा था जितना पहले दिन दिख रहा था। हॉरिबल माने भयानक। रात की अच्छी नींद के बाद डार्चन अब उतना भयानक नहीं दिख रहा था जितना पहले दिख रहा था। It was still dusty, अभी भी धूल थी, धूलायमान था शहर। पार्शियली डेरेलिक्ट, डेरेलिक्ट मतलब डेरेलिक्ट का एक अर्थ होता है दिमाग से बैलेंस खो देने वाला व्यक्ति। He is a directly derelict मतलब पागल। और एक डेरेलिक्ट मतलब होता है अन अन जिसको हम कह सकते हैं कि वो अछूता, मानो कोई बहुत दिन से वहाँ ना गया हो। सो, यहाँ पर वो मीनिंग है। तो it was a dusty, पूरा धुलायमान था शहर, ऐसा लग रहा था कि कोई बहुत जहाँ हलचल नहीं है, डेरेलिक्ट है। And punctuated by heaps of rubble and refuse. Punctuate का अर्थ मैंने बताया था पहले, कुछ कुछ जगह। This room is punctuated with lot of dust, lot of waste papers. इस कमरे में जगह जगह, पंक्चुएटेड मतलब जगह जगह होना, तो ये जगह जगह पंक्चुए, और पंक्चुएशन मतलब पंक्चुएशन अर्थात वे चिन्ह जो आ, लगाए जाते हैं, question mark, full stop, comma, semi colon, colon, they are called punctuation. और यहाँ पर है पंक्चुएटेड बाय, जगह जगह फैला हुआ था। क्या फैला हुआ था? Waste, garbage, heaps of rubble, कचरा, रबल यानी कचरा, हीप माने झुंड, हीप माने झुंड, कचरे का झुंड जगह जगह था। Punctuated by rubble of heap, heap of rubble and refuse, refuse मतलब waste. But the sun shone brilliantly in a clear blue sky, लेकिन सूरज शानदार रूप से चमक रहा था नीले आकाश में। और आकाश तो बहुत साफ था, तिब्बत इतनी ऊंचाई पर है तो बीच में सूरज और तिब्बत की धरती के बीच में जो चीज़ें अस्पष्टता लाती हैं वो कम थी। आकाश क्लियर दिख रहा था, नीले रंग का आकाश, और उसमें सूरज चमक रहा था। And the outlook across the plain to the south gave me a vision of the Himalaya. Outlook across the plain, मैदान के उस तरफ, प्लेन यानी मैदान, पहाड़ी यानी हिल्स, प्लेन्स यानी मैदान, मैदान के उस तरफ। Outlook across the plain, look outlook, plain के उस तरफ जब मैं बाहर देख रहा था दक्षिण की ओर, तो क्या मुझे मिला? A vision of the Himalaya, एक हिमालय की झलक दिख रही थी। Vision of the Himalaya, vision मतलब झलक, दृश्य, वो मुझे दिखाई दे रहा था, बड़ा रमणीय दृश्य दिख रहा था।
Commanded by huge snow capped mountains, commanded by a huge snow capped mountain. और वो हिमालय के ऊपर, हिमालय के शिखर पे स्नो कैप था। कैप मतलब टोपी, स्नो की टोपी थी, अर्थात बर्फ से आच्छादित था। वे जो पहाड़ की श्रृंखला दिख रही थी, वो श्रृंखला की जो ऊंचाई, जो शिखर थे, उन उत्तुंग शिखरों पर बर्फ ही बर्फ दिखाई दे रही थी। कितना बढ़िया दृश्यों का वर्णन है। एक और बर्फ, उस पार बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ, उनकी ऊंचाइयों पर ये नीला आकाश, सूरज की रोशनी चमक रही है, शहर धुलायमान दिख रहा है, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा है बहुत यहाँ आना जाना लोगों का नहीं है और चारों तरफ कचरा है। पूरा वर्णन है इसमें। Gurla Mandhata with just a sweep wisp of cloud suspended over its summit. अब वो माउंटेन कौन सा था? जो माउंटेन उनको दिखाई दे रहा था हिमालय का, वो माउंटेन था गुरला मानधाता। ये नाम था, जैसे एवरेस्ट है, नंदा देवी है, ऐसे ही एक और कई उन उन शिखरों में से एक शिखर था मानधाता, वो दिखाई दे रहा था। Just a wisp of cloud suspended over its summit. Wisp of cloud मतलब बादल, बादल का एक झुंड, छोटा झुंड। Suspended over its summit, summit मतलब टॉप, समिट मतलब टॉप, ऊंचाई, बिल्कुल पहाड़ की जो चोटी है उस चोटी पर मानो बादल का एक टुकड़ा सस्पेंड है, उस पर टिका हुआ है। शिखर की चोटी पर, पहाड़ के शिखर के ऊपर पहाड़ जो बादल है वो टिके हुए हैं, ऐसा दृश्य दिख रहा था। सस्पेंड होना का दो अर्थ होता है। टू सस्पेंड मतलब किसी को नौकरी से कुछ समय के लिए हटा देना, और एक सस्पेंड होना मतलब किसी के ऊपर रखना। The dust is suspended all over, धूल जो है वो सब तरफ फैली हुई है। तो सस्पेंड यहाँ पर विस्प ऑफ क्लाउड, बादलों का छोटा झुंड। ये पूरा वर्णन तो हो गया। कब का? रात भर बढ़िया नींद जब आई तो अगले दिन सुबह के रमणीय दृश्य का जिक्र यहाँ पे आपने सुन लिया।